हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं इंगलिश अक्याडमी आज कर जो टॉपिक है वो स्पेलिंग डूल से रिलेटेड है कुछ जो स्पेलिंग है वो हमें कन्फ्यूस करते हैं उन्हीं में से हैं एक साउंड जो है शल्ल की साउंड C-I-A-L इसकी भी साउंड सल्ल की साउंड होती है और T-I-A-L इसकी भी साउंड सल्ल की साउंड होती है हमें थोड़ान कंफियोज हो जाता है कि कौन सा सल लिखेंंगे जैसे social लिखना हो या facial लिखना हो याref val लिखना हो तो हमें धोड़ा intéressant ओपर कौन सा शल ऑए तो इस वीडियोग को पूरा देखें आपके सare doubts कलियर हो जाएंगे जब हमें वोवल किसी जब वर्ड बोलें तो उसमें जैसे सोशल बोल रहे हैं शो, ओ, यहाँ पर शो, सल, अब सल की साउंड आ रही है तो जब आपको वोवल लास्ट हो तो उसके बाद जो सल की साउंड आ रही है उसमें C, I, A, L वाला सल लगाना है तो इसमें वर्ड में आएगा सोशल, C, I, A, L वाला सल आएगा सोशल और उसी प्रकार जैसे की पार्शल, आप लिखेंगे P, A, R, पार पार के बाद जो सल आ रहा है, मतलब यह लेटर कौन सा है आपका, कॉंसिनेंट है तो कॉंसिनेंट के बाद अगर कोई सल आता है, तो आपको T, I, A, L वाला सल लेखना है T, I, A, L वाला सल लेखना है, इसके कुछ एक्षेप्शनल है, बाकी छोड़कर जो भी है, वो सब इसी रूल को फॉलो करते हैं चलो आगे देखते हैं जैसे मैंने बताया कि इससे पहले वोविल के बाद ये वाला C, I, A, L वाला सल यूज करेंगे आप वोविल लेटर तो अच्छे से चानते हैं, A, E, I, O, U बट इसका एक छोटा सा हिंट है, आप जब प्रनन्स करें, तो A, E, I, O, U के बाद सल लिखेंगे लेकिन इनको प्रनन्स करने का एक अपना एक छोटा सा रूल है या हिंट है, रूल नहा हिंट है तो A, O, और U, इसका हम लॉंग साउंड बोलेंगे इसका हम लॉंग साउंड बोलेंगे, लॉंग साउंड मतलब इन लैटर्स का नाम बोलेंगे और E और I इसका हम short song बोलेंगे short song मतलब इन letters का हम sound बोलेंगे चलो start करते हैं For A यहाँ पर A का हम नाम बोलेंगे For A, शल Facial O, शो, सल शोशल देखें आप जब इन words को देखेंगे तो इन से शल से पहले जितने भी आपको दिखेंगे वो सारे आप वोवल ही दिखेंगे Consonant नहीं है इसमें Facial O, शो, सोशल रे, रे, सल रे, शल गल, ए, गले, शल गले, शल जब डबल लेटर हो और उससे पहले जो वोवल है तो इसका हम sound बोलते हैं Off Off, फी Official Official Sp, ए, स्पे बताया ए, ए का हम क्या बोलेंगे Short sound बोलेंगे E का हम short sound बोलेंगे Sp, शल Sp, आर्ट आर, आर्टी आर्टी फी, आर्टी फी, शल Artificial Sacr, से, क्र, से, क्र, ई, से, क्र, ऐ, से, क्री, फी, शल Sacrificial यहां पर यू का कुछ ऐसे English एक ऐसा है जो हम पढ़ते जाएं spelling याद करते जाएं या फिर rule याद करते जाएं बट कहीं कहीं पर इसका जो यह सारी चीजें हमारे काम नहीं आती है कुछ हमें different मिल ही जाता है वैसे ही यहां पर मैंने तो पहले बताएं यह यू का आ साउंड आ रहा है यहां पर double O यहां पर इसका नाम बोल रहा है न इसकी हम साउंड बोल रहा है यहां पर उ, उ, जो उ हम खीच कर बोलते हैं उस उ की साउंड आ रही है वैसे ही, यहाँ पर सेम, डबल ओ की जो साउंड होती है क्रुल इसे क्रुशल बोलेंगे, क्रुशियल नहीं बोलेंगे सुपर सुपर फि सुपर सि चल सुपरफिशल Next है T-I-A-L वाला शल T-I-A-L वाला शल इससे पहले consonant होना चाहिए तो आप अगर inverse को देखें तो यहाँ पर P-A-R R के बाद जो सल है वो है तो यहाँ पर T-A-I-L वाला शल है P-R partial partial M-R partial partial impartial I-M-P-R impartial impartial वैसे भी यह जैसे double S है हमने कभी भी यह रूल देखा है कि दो वोबल के बीच में अगर S है तो उसकी साउंड जैड हो जाती है बट यहाँ पर single S नहीं है double S है इसलिए इसकी साउंड स की ही साउंड आएगी जैड की साउंड नहीं आएगी तो A-A-S-E-N essential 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 C-C-R-A credence credential credential residential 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 confidential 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 degradation न्थिएश्पोणच्य exponential and influential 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 sequential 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 पोटेंशल, यह सारी वर्ड्स में जो शल से पहले लेटर है वो है आपका कॉंसिनेंट कॉंसिक्वेंशल, रिफर, रिफरेंशल, रिफरेंशल पर, पर पर-ट्र, परेंशल, परन्ट् झे बीफरेंशल, पर्ट्र, बीफरेंशल, परेंशल, रिफरेंशल differential वैसे ही आप ये पूरे words को देखेंगे same जैसे ये देखो इतना बड़ा word है आपका spelling है आप इसे भी ये है C के बाद जब आई हो तो इसे S पढ़ते हैं कि कब पढ़ते हैं इसे पढ़ते हैं S S पढ़ते हैं C के बाद जब आई हो तो इसे S सरकम यहाँ पर दो बार C हैं बट सब इनका C के बाद आई होने के कारण इसका sound स है और इसका sound क है सरकम सरकम स्ट सरकम्स्ट एन सरकम्स्टेंश सरकम्स्टेंश इसे कुछ एक्सेप्शन भी देख लेते हैं इसमें कुछ एक्सेप्शन भी है अगर इन्हें आप याद रखें तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी सारी जो वर्ट्स है जो मैंने बताया है उसी रूल को फॉलो करेंगे जैसे C I A L मैंने कहा कि वावल हो उसके बाद C I A L लिखना है बट ये त्री लेटर्स ऐसे हैं जो त्री वर्ट्स ऐसे हैं जो इस रूल को फॉलो नहीं करते हैं जैसे फाइनेंशिल कॉमेर्शिल और प्रोविनेंशिल इसमें सल से पहले जितने भी हैं वो कॉंसनेंट है और उसके बाद भी इसमें C I A L वाला शल आया है वैसे ही T I A L वाला जो सल है वो कॉंसनेंट के बाद आता है बट इन लेटर्स में आपको ये रूल नहीं مिलेंगे इसमें इसमें आपको ये रूल नहीं मिलेंगे ये आपको स्टलिंग गलत है P-A-L-A-T-I-A-L Palacial Initial, Palacial और Special इन words के साथ आप देखेंगे कि T-I-A-L शल आया है बट इन से पहले आपका इन से पहले आप यहाँ पर वोविल देखेंगे और एक word ऐसा है Controversal जिसमें C-I-A-L और T-I-A-L यह दोनों शल नहीं आते इसका है S-I-A-L वाला शल अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी है तो Please Like, Subscribe and Share Thank you for watching this video